Hello everybody, this is Rajesh and you watching Isha My Studio. दोस्तों, बहुत सारे लोग मेरे से ये कहते रहते हैं कि विंडो एसी लें तो कौन सा एसी लें जो कि inverter AC भी हो और स्टार रेटिंग भी उसका अच्छा हो। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा एसी लेके आया हूं जो कि डेढ़ ton five star inverter AC है, डुअल इन्वर्टर इसको कह सकते हैं। हाँ दोस्तों, LG का ये बहुत ही दमदार एसी है। LG का dual inverter five star rating का ये एसी विंडो एसी है। दोस्तों, ये विंडो एसी जितना देखने में खूबसूरत है उतना ही फीचर्स में भी खूबसूरत है और इसकी क्वालिटी तो क्या कहने। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। आइए फटाफट ये एसी देखते हैं। दोस्तों, LG का ये बहुत ही दमदार एसी है। डेढ़ टन 5 स्टार में ये window AC dual inverter compressor के साथ में आता है। आर थर्टी टू गैस है इसमें और ये वाईफाई इनबिल्ट है, एलेक्सा बिल्ट इन है और ये आप इसको वॉइस से भी कंट्रोल कर सकते हैं। आइए इसके बारे में और डिटेल में आपको बता देता हूँ। दोस्तों, इसकी बनावट और डिज़ाइन आप देख करके आपके मुंह से ज़रूर ये निकलेगा कि वाह क्या एसी है। अगर आपकी ट्रांसफरेबल जॉब है, आप यहाँ से वहाँ अगर आपको जाना आना पड़ता है और बार बार एसी को निकालना पड़ता है, पैक करना पड़ता है और दो चार छः महीने या साल भर में आपको कहीं जाना पड़ता है और आप चाहते हैं कि प्रीमियम और अच्छा विंडो एसी मिल जाए जो कि एक स्प्लिट एसी की सारी खूबियाँ उसके अंदर हो और लेकिन हो विंडो एसी, तो इससे बेहतर ऑप्शन आपके पास नहीं हो सकता। बहुत ही अच्छा ब्रांड है LG और LG का ये 5 स्टार रेटिंग का dual inverter AC बहुत ही दमदार है। मुझे तो बहुत पसंद है, आप भी इसको एक बार ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, ये dual inverter AC है, इसके बारे में और बात कर लेते हैं। इसमें आपको जो है dual inverter compressor मिलेगा और ये वेरिएबल स्पीड के साथ में आता है। दोस्तों, LG का ये dual inverter compressor का विंडो एसी है, 5 स्टार रेटिंग के साथ में आता है और ये 111 स्क्वायर फीट से 150 स्क्वायर फीट तक के लिए बहुत ही एफिशिएंट रहता है। 5 स्टार रेटिंग तो ये है ही। और इसका पावर कंजम्पशन की बात करें तो 1106.26 यूनिट ये लेता है। ईसर वैल्यू की बात करें तो 3.5 इसकी वैल्यू है। और वारंटी की बात करें तो 1 ईयर इस पर कंप्रेसिव वारंटी है, 10 ईयर जो है कंप्रेसर पे वारंटी है, जिसमें कि आपको गैस चार्जिंग भी शामिल है। दोस्तों, आपको जो है ये कॉपर कंडेंसर इसमें आपको मिलता है, 100% कॉपर है ये। दोस्तों, इसमें 4 वे एयर सर्कुलेशन सिस्टम दिया हुआ है, हवा को जो है ये चारों तरफ कमरे में फैला देता है, सभी जगह कूलिंग एक बराबर की रहती है। डिजिटल डिस्प्ले एलईडी दिया हुआ है, टॉप एयर डिस्टेंस दिया हुआ है, LG ThinQ wifi दिया हुआ है, वॉइस कंट्रोल से वर्क्स विथ एलेक्सा की तरह आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गूगल असिस्टेंट दिया हुआ है, आप AC को कहीं से भी बोल करके बंद कर सकते हैं, अपने मोबाइल के थ्रू उसको कंट्रोल कर सकते हैं। और गैस डिटेक्शन इसमें दिया हुआ है, अगर लो गैस डिटेक्शन से आपको अगर कहीं गैस इसमें कम हो जाती है तो आपको पता चल जाएगा, आप इसको उस, वो उसको चेक कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन दिया हुआ है दोस्तों, 145 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट तक आपको स्टेबलाइज़र की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है और 145 वोल्ट बहुत कम है, इससे कम वोल्टेज तो जाता ही नहीं है। तो आपको जो है इसमें 3 से 4 हज़ार रुपये फिजूल खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, रेफ्रिजरेंट गैस की बात करें तो इसमें आर थर्टी टू गैस दी हुई है, जो कि जैसा कि हमने पहले वीडियो में भी बताया है, आर थर्टी टू गैस जो है वो नॉर्म्स के हिसाब से होनी ही चाहिए, क्योंकि ये हार्मफुल नहीं होती है और इको फ्रेंडली होती है, ओजोन परत को नुकसान नहीं पहुंचाती है। दोस्तों, आर थर्टी टू गैस जो है ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, इस AC को लगाने के लिए कितने एरिया की ज़रूरत होगी और आपको विंडो में या कहीं पर भी कितना कटिंग करना पड़ेगा, तो उसके डायमेंशन भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको विड्थ जो है 66 सेंटीमीटर, हाइट जो है 45 सेंटीमीटर और डेप्थ जो है 77.9 सेंटीमीटर की जरूरत पड़ी। नेट वेट की बात करें तो ये 50 केजी का होता है, यानी कि आधा कुंटल का होता है ये। दोस्तों, और आइए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। आपको इसके बॉक्स में क्या-क्या मिल जाता है। एक AC यूनिट मिल जाएगी, एक रिमोट मिल जाएगा, मैनुअल बुक, वारंटी कार्ड, दो बैटरीज रिमोट के लिए, ये सब आपको मिल जाएगा। दोस्तों, जो मैं बता रहा हूँ ये 2022 का मॉडल है, मॉडल नंबर है J W Q eighteen W U Z A. दोस्तों, लगभग एक साल में ये 1106 किलो वाट बिजली की खपत करेगा और इसका साउंड डेसिबल की बात करें तो 44 डेसिबल साउंड है। दोस्तों, इसमें डस्ट फिल्टर दिया हुआ है। दोस्तों, वाइट कलर का ये रिमोट कंट्रोल AC जो है एकदम आपको 230 वोल्ट पे शानदार परफॉर्मेंस देता है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया स्टील मटेरियल से ये बना हुआ है और लुक वाइज आपने देखा इसको कितना खूबसूरत ये AC है, सारे फीचर्स के साथ में बहुत ही दमदार AC है। दोस्तों, इसके मैन्युफैक्चरर की बात करें तो LG इलेक्ट्रॉनिक्स थाईलैंड ने इसको बनाया है। दोस्तों, इसमें स्मार्ट डायग्नोसिस सिस्टम दिया हुआ है, बहुत आसानी से कोई भी एरर्स और परेशानी को जाना जा सकता है। इस AC को जब आप खरीद के ले जाएंगे तो बहुत ईजिली इंस्टॉल किया जा सकता है, बहुत आसानी से इसको अनइंस्टॉल भी किया जा सकता है, पैक किया जा सकता है और कहीं भी एक जगह से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है। मात्र 50 केजी का ये AC है, बहुत ही सुविधाजनक तरीके से इसको आप लगा सकते हैं। दोस्तों, इसमें पावर सेविंग मोड भी दिया हुआ है। अगर आप बिजली बचाना चाहते हैं, रात में अगर आप सो जाएं और उसके बाद आप चाहते हैं कि आप को पावर सेवर मोड में इसको चलाया जाए और आप ये चाहते हैं कि कूलिंग भी अच्छी हो, तो आप इस पर इसको डाल सकते हैं। दोस्तों, टॉप एयर डिस्चार्ज के ज़रिए आप इसको यूनिफॉर्म कूलिंग कर सकते हैं, क्विक कूलिंग कर सकते हैं।
दोस्तों, इसमें कूलिंग कॉइल 100% कॉपर की दी हुई है और इसमें ब्लैक ओशियन प्रोटेक्शन दिया हुआ है, जिससे इसकी एफिशिएंसी और बढ़ जाती है, लाइफ और ज़्यादा बढ़ जाती है। दोस्तों, प्राइस की बात करें तो ये सैंतीस हज़ार से अड़तीस हज़ार रुपये में इसका प्राइस है। ऑनलाइन इसको अमेजोन से आप परचेज़ कर सकते हैं और LG के स्टोर से भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। हो सकता है कि प्राइस आपको ज़्यादा लग रहा हो, लेकिन इसकी खूबियों और इसकी खूबसूरती और इसकी क्वालिटी को देखने के बाद ये प्राइस कोई ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये एक Inverter AC है और ये ज़रूरत के हिसाब से बनाया गया है। स्पेसिफिक बहुत सारे लोगों को जो है विंडो एसी की ही ज़रूरत होती है, तो उनके लिए मैं ये एसी लेके आया था। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये एसी आपको कैसा लगा ये भी बताइएगा और कोई कमी रह गई हो तो ये ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों को फटाफट ये वीडियो शेयर कर दीजिए और अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगले वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।